वेलकम टू श्रिवास्तव क्लासेश आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बेसिक कॉंसेप्ट एन आइडियाज इन एजुकेशन इस सब्जेक्ट के भई आप लोगों को एक्जाम पैटर्न बताने वाला हूं साती साथ भई आप लोगों के एक्जाम में किस टाइप से क एकस्प्लेइन करने वाला हूं यह जो सब्जेक्स है यह बीए प्रोग्राम फर्स सेमेश्ट वाले स्टूट्स के पास होता है इस सब्जेक्ट में टोटल तीन यूनिट है न्यू स्लेबस के अकोर्डिंग न्यू एड्यकेशन पॉलिसी के अकोर्डिंग और तीन दिखाना चाहूँ आ तो इस सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं यह स्लेबस आया है अपकी स्ट्रीं पर यह सुर्ण प्राना वहुआ करता था उसमें भी तीन यूनिट थी लेकिन जो तीसरी यूनिट थी इसमें गिन्तिके सिर्फ चाड चेप्ट रहते हैं पुरानी यूनिट है बस तीन यूनिट में एक छोटा सा बदला हुआ है वो क्या बदला हुआ यहां पर थर्ड यूनिट में जो यह फर्स चैप्टर हुआ है ना आप लोग का यह एड हो गया है पहले यह वाला चैप्टर नहीं था अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत आप लो पैटर्ण मैं आप लोगों को प्रिवेस सेर के कोशन पिपर से समझाने वाला हूँ यह प्रिवेस सेर को कोशन पिपर हमारे लिए इसलिए हल्पुल है क्योंकि भाई स्लेबस जो है वो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत बदलाव नहीं हुए तो टेंशन लेने की कोई जरूत नहीं है almost same से ही होगा पैटर्ण और कोशन वगेरे जो हैं वो भी सारे almost same से ही आने वाले same type से आने वाले है तो भाई exam पैटर्ण में सबसे पहले आपके mind में यह doubt आएगा कि हमारा exam जो है वो कितने number को होने वाला है तो आप लोग साफ साफ देख सकते हो आप लोग exam जो है वो आप लोग 75 marks का जो होने वाला है अब 75 marks में से आप लोगो pass out होने के लिए कितने चाही है तो भाई आप लोग को 30 marks जो है वो लाने होते हैं pass out होने के लिए हर एक subject में 75 में से इट मेंस आप लोगों को 40% जो है वो बनानी होगी हर subject में pass out होने के लिए अब आप लोगों माइन में ये भी doubt आएगा कि बही exam duration के होते हैं तो बही usually जो है आप लोगों की exam duration जो है वो 3 गंटे के होते हैं आने के आप लोगों 3 गंटे मिलते हैं exam में सारे question attempt करने के लिए अब question भई आप लोग कितने आएंगे ये भी आप लोग को बतरते हों भई 8 से 10 question आने की changes से आप लोग के और अब बार इतने ही आते हैं अब 8 से 10 question में से आप लोगों करने कितने होंगे गिंती के आप लोगों को आदे question करने होते हैं अगर 8 आएंगे तो आप लोगों को 4 question करने होंगे और 10 आएंगे तो आप लोगों को 5 question करने होंगे बाकि भई आप लोग जो है जब experience करोगे तो आप लोगों को कुछ changes होगा तो महीं पता चल जाएगा बाकि जो expected है वो मैंने मोटे तोर पर आप लोगो को बताई दिया है अब यहाँ पर भई कुछ इस्ट्रेंट्स ये भी डाउट करते हैं कि हमें एक question का जो answer है वो कितने pages में लिखना चाहिए तो भई साफ सीधा सा answer है अगर आपका theoretical subject है तो भई आप लोगों को लिखने की कोई भी जरूत नहीं होती है एक्जाम में भी चार से पांच पेज का मेरा मतलब है वन साइड आप गिनोगे तो उसे वन पेज बोलूँआ मैं और दो साइड गिनोगे तो यानि कि दूसरी साइड को दूसरा पेज ऐसे करके आई होप आप लोगों समझ में आ चुको होगा किस तरीके से आप लोग को जो एज मिखना है points को बस थोड़े बड़े कर देना उनका explanation थोड़ा जाद रखना और points जितने अच्छे से आप explain करोगे उतना ही आप लोगों के बैटर है paragraph में अगर आप लिखते हो तो आपको marks जो है as compared to points कम ही मिलते हैं तो इस वज़े से मैं आप लोगों को suggest कर रहा हूं कि आप लोग जो अपना answer है वो points में explain करिएगा अब यहाँ पे भई कुछ बच्चों के ये भी doubt आता है कि भई क्या हम English medium के हैं तो Hindi medium में paper दे सकते हैं या हम Hindi medium वाले हैं तो English medium में दे सकते हैं तो देखो भई साफ साफ आपके question paper पे भी लिखा होता है कि आप इस paper को किसी भी medium में attempt कर सकते हो फिर चाहे आपका कोई साभी medium हो कोई matter नहीं करता बस आप लोग को इस question paper को किसी भी एक medium में attempt करना है I hope आप लोग को exam pattern जो है वह अच्छे से समझ में आ गया होगा बात कर लेते हैं आप लोग को question किस type से आते हैं तो question भई मैंने आप लोग को बताई दिया 8 से 10 question आते हैं और उसमें से आप लोग को 4 से 5 question करने होते हैं question आप भई पहला देख सकते हो इस subject को भई मैंने पहली आप लोग को बता दे हैं बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है हमने अपनी वीडियो के तुरू explain कर रखा है उन सारी वीडियो का लिंक नीचे description में मिल जाएगा जाके पढ़िये ज़रूर आप लोग को easily समझ में आ जाएगा हिंदी मीडिया में पढ़ा रखा है तो देख सकते हो भई पहला question जो आप लोग है ये आप से पूछ रहा है भई बच्चे की प्रकरती शिक्षन एवम स्कूल के संदर्व में क्रिशन मूर्ती के शेक्षिक विचार जो है उसके बारे में पूछ रहा है देखी गई है कि हर चैप्टर से भाई एक question बनता है हर चैप्टर से एक ही question बनता है यह चीज यूजवली देखी गई है exam pattern के अंदर तो मैं आपको suggest करूँ है अगर आपके पस time जादा नहीं है तो आप सिर्फ आदे स्लेबस पर ही focus कीजिए क्योंकि वैसे भी आप लोगो को चारी question attempt करने होते हैं आदी question attempt करने है अगर आप आदे भी कर लोगे तो आप easily pass out हो जाओगे जब एक chapter से एक question बने गई और आपको आदे स्लेबस अगर आप complete कर लोगे न तो आप लोगों का आदा paper यानि कि आप लोगों को वैसे भी आदी पेपर करना है और आदा paper से आ क्योंकि बही यह जब online exam होते हैं उसका question paper है बाकी offline जो आप लोगों के exam हो रहे हैं इस वार उसमें बही आप लोगों के 8 से 10 ही question आने वाले हैं मैं लिखके दे सकता हूँ यह बात आप लोगों को बाकी बही आप लोगों को वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला और कुछ help मिले हो तक please like button जरूर दाना और अपने दोस्तों के share जरूर करना प्लाल के लिए मिलते हैं next video में thank you